दोस्तों, अच्छी नौकरी पाने की चाह किसी को नहीं होती, सभी को होती है। सभी चाहते हैं कि उसको अच्छी नौकरी, अच्छी सैलरी वाली job मिले। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं अपने बारे में बता देती हूँ। नमस्कार दोस्तों, मैं वीना गौतम। कैसे हैं आप सभी? आप सभी का मेरे चैनल changeyourfirtune में स्वागत है। अगर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, हर व्यक्ति की अपने जीवन में कामना होती है कि उसे अच्छी नौकरी मिले या उसका रोज़गार, उसका कारोबार अच्छा हो। कभी-कभी पर्याप्त योग्यता होने पर, सब कुछ ठीक होने पर, लिखित परीक्षा, इंटरव्यू अच्छा होने के बाद भी कुछ ऐसी अड़चनें आ जाती हैं हमारे जीवन में जिससे नौकरी मिलते मिलते रह जाती है या अच्छी नौकरी नहीं मिल पाती है। ज्योतिषियों के अनुसार ये सब कुंडली के ग्रहों के कारण होता है, जिससे आपके बनते काम बनते बनते बिगड़ जाते हैं। आपकी नौकरी रोजगार में कोई ना कोई दिक्कतें आ जाती हैं। लेकिन कुछ उपायों को पूर्ण श्रद्धा और विश्वास के साथ चुपचाप करके हम अपनी नौकरी की राह में आने वाली सभी अड़चनों को निश्चय ही दूर कर सकते हैं। अपनी अच्छी नौकरी के लिए प्रत्येक सोमवार को शिव जी के मंदिर में जाकर शिवलिंग पर मीठा कच्चा दूध चढ़ाए, चढ़ाते हुए अखंडित अक्षत साबुत चावल जो टूटे हुए ना हो अर्पित करके भगवान भोलेनाथ से अपने मन की बात कहे, उससे नौकरी में आने वाली समस्त अड़चनें दूर हो जाती हैं। माह के किसी भी गणेश चतुर्थी के दिन गणेश जी का कोई ऐसा चित्र या मूर्ति जिसमें कोई उनकी सूंड दाईं ओर मुड़ी हो, उस पर सात या ग्यारह दूर्वा अर्पित करें। फिर भगवान के आगे लौंग तथा सुपारी रखकर पूरी श्रद्धा से उनको पूजा करें। तत्पश्चात जब भी किसी नौकरी के लिए या महत्वपूर्ण काम पर जाना हो तो इस लौंग को तथा सुपारी को साथ लेकर जाएं, आपको अपने कार्यों में सफलता मिलेगी। जिन व्यक्तियों को बेहतर व्यापार, नौकरी की चाह है, वह अपने घर में बजरंग बली का फोटो जिसमें उनका उड़ता हुआ चित्र हो लगाकर उनकी पूजा करें। दोस्तों, यदि आप लाख प्रयत्न करने के बाद भी बेरोजगार हैं या आपको अपने कार्यों में जरा भी सफलता नहीं मिल रही है तो आप बिना दाग वाला नींबू लें पीला, उसके चार बराबर के टुकड़े कर लें। फिर संध्या के समय किसी सुनसान चौराहे पर जाकर चारों दिशाओं में उन्हें फेंक दें और पीछे मुड़कर बिल्कुल भी ना देखें, घर वापस आ जाएं। यह उपाय शुक्ल पक्ष के किसी भी दिन से शुरू करते हुए सात दिन लगातार करें। इससे शीघ्र ही कार्य बनने लगेंगे, नौकरी, व्यापार, कारोबार में तरक्की होगी। यह प्रयोग अमावस्या, विशेषकर शनि अमावस्या के दिन विशेष रूप से प्रभावी होता है। जब भी आप किसी नौकरी के लिए इंटरव्यू देने जाएं तो एक नींबू के ऊपर चारों दिशाओं में चार लौंग गाड़ कर, अगर लौंग ना गड़ पाए तो नींबू में ऑल पिन से छेद करके लौंग गाड़ दें। फिर आपने ये मंत्र आपने बोलना है 108 बार, ओम श्री हनुमते नमः। मंत्र का 108 बार जाप करके उस नींबू को भी अपने साथ लेकर जाएं, आपको नौकरी मिलने की संभावना प्रबल हो जाएगी। जब भी आप किसी इंटरव्यू देने जाएं तो गुड़, चना या आटे के पेड़े में गुड़ रखकर जाएं और रास्ते में कोई भी गाय नज़र आए तो उसे अपने हाथ से खिला दें, आपको शुभ समाचार अवश्य मिलेगा। यदि आपका कोई ज़रूरी काम होते होते रह जाता है तो आप शुक्ल पक्ष में हल्दी की सात साबुत गांठें, सात गुड़ की डलियाँ, एक रुपये का सिक्का किसी पीले कपड़े में बांधकर रेलवे लाइन के पास फेंक दें। ऐसा फेंकते समय कहें कि कामदेव, इससे काम के आपके पक्ष में होने की संभावना बढ़ जाएंगी। किसी भी मंगलवार को से प्रारंभ करते हुए 40 दिनों तक नित्य प्रातः नंगे पैर हनुमान जी के मंदिर में जाकर उन्हें लाल गुलाब के फूल चढ़ाएं। ऐसा करने से शीघ्र ही रोजगार मिलने की संभावना बढ़ जाती है। दोस्तों, इंटरव्यू देने जाने से पहले सुबह सूर्योदय से पूर्व स्नान करते समय पानी में थोड़ा हल्दी मिलाकर स्नान करें। फिर भगवान के सामने 11 अगरबत्ती जलाकर अपनी मनोकामना कहें। इंटरव्यू देने के लिए निकलते समय एक चम्मच दही और चीनी खाकर सबसे पहले दायां पैर घर से बाहर निकालें। नौकरी पाने के लिए किसी भी इंसान को पीपल की सेवा अवश्य करनी चाहिए। शास्त्रों के अनुसार पीपल पर देवताओं और पितरों का वास माना जाता है। इससे ऊपरी नज़र बाधाएं दूर होती हैं, नौकरी के अवसर बढ़ते हैं, व्यापार के श्रेष्ठ में लाभ होता है, घर में सुख समृद्धि का भी आगमन होता है। पीतल के लोटे में गंगा जल भरकर उसमें चांदी और सोने के वस्तु डालकर उसे अपने घर के ईशान कोण पर सिर से ऊपर से के किसी साफ स्थान पर लाल कपड़ा बिछाकर उसके ऊपर रखकर ओम गंगा धराए नमः मंत्र का 108 बार या 11 बार जाप करें। दोस्तों, ये वीडियो यहीं तक थी। दोस्तों, ये वीडियो यहीं तक थी। मिलते हैं अगली वीडियो में। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलती रहे। Thank you.